jai mata di दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। चलिए इस ब्लॉग में मैं आपको नवरात्रों के बारे में बताऊंगी, किस तरह हमारे यहाँ देवी माँ का स्वागत किया गया, कन्या पूजन किया गया, हमारे यहाँ किस तरह से नवरात्रि मनाए जाते हैं, हमारे गांव में किस तरह से नवरात्रों का स्वागत किया जाता है और अपने स्कूल की कुछ एक्टिविटी आपसे मैं शेयर करूंगी। और माता रानी का जो भवन है वहाँ पर किस तरह से मेला भरा जाता है, जहाँ की बहुत ज़्यादा मान्यता है, बहुत ही प्रसिद्ध मेला है। वहाँ वहाँ की भी कुछ झलकियाँ मैं आपसे शेयर करूँगी और माता रानी के दर्शन कराने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। चलिए इसी के साथ अपने ब्लॉग की स्टार्टिंग करते हैं। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और लास्ट में कमेंट्स बॉक्स में प्लीज़ जय माता जी, जय माता लिखना ना भूलें, जिससे मुझे ये लगे कि कितने लोगों ने मेरा ये ब्लॉग देखा है और उन अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। बोले जय माता दी। अपनी राधा रानी की प्राण प्रतिष्ठा करा रहे हैं, जिसकी पूजा विधि की सामग्री है ये है। पंडित जी को देने के लिए रखा है हमने जोड़ा। पंडित जी ने पूजा स्टार्ट कर दी है और उन्होंने सारी पूजा विधि जो राधा रानी की है प्राण प्रतिष्ठा की, वो मेरे आ, मेरे से ही करवाई गई। आज मन बहुत ज़्यादा खुश है। आज नवरात्रि का सातवां दिन है और राधा रानी हमारे घर आई हैं। इससे खुश, इससे ज़्यादा खुशी का दिन और क्या होगा। पूरी विधि विधान से उनकी हमने प्राण प्रतिष्ठा कराई। जो राधा रानी की जब प्राण प्रतिष्ठा के बाद हमारी राधा रानी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही थी। ये राधा रानी मेरी बेटी की फ्रेंड ने उसको गिफ्ट की थी। उसके बाद राधा रानी आप सबको पता है पाँच दिन के लिए चावल, फल, गेहूं, दूध सब में रखी जाती हैं। उसके बाद इनकी प्राण प्रतिष्ठा होती है। जो भी इनकी विधि होती है, क्रिया विधि होती है, वो सब मैंने जहाँ तक कोशिश हो सक हो सकी वहाँ तक की। फिर हमने राधा रानी के गीत गाए और उसी दिन मैंने माता रानी की पिन्नी की थी, उसके भी गीत गाए।
कहते हैं जिस दिन राधा रानी की प्राण प्रतिष्ठा होती है, उस दिन उनके गीत गाए जाते हैं। उसके बाद मैंने पिन्नी स्टार्ट की थी, जिसमें मैंने रबड़ी का भोग बनाया था। ये हमारे स्कूल की एक्टिविटी है, जिसमें माँ दुर्गा के नौ रूपों को दिखाया गया है। किस तरह माता रानी ने राक्षसों का संहार किया था, वो सब एक्टिविटी के द्वारा दिखाया गया, जिसमें बहुत ही सुंदर लग रही थी सारी गर्ल्स। बहुत सुंदर लग रही थी सब। बहुत ज़्यादा, बहुत से प्रोग्राम हुए थे, लेकिन मैं आपके सामने कुछ झलकियाँ ही प्रस्तुत कर पाई, क्योंकि उस दिन मैं स्कूल नहीं जा पाई। उस दिन मेरे यहाँ पर राधा रानी आई थी और माता की पिन्नी थी। फिर हम स्कूल में जलाया गया रावण। हमारे गाँव में जागरण था, जिसकी जोत लेकर पूरे गाँव में घुमाई गई। जागरण से पहले जोत घुमाई जाती है पूरे गाँव में, जिसमें गुलाल से खेला गया, डांस किया गया, माता के भजन गाए गए। ये माता रानी की जोत है। हमारे मतलब यहाँ बहुत रौनक होती है नवरात्रों में। ये कन्या पूजन का प्रसाद है, जिसमें हलवा, काले चने, पूरी का भोग लगाया गया, कंजके जिमाई गई। बहुत खुश थी सारी कंजके। मैंने सुबह ही कंजके जिमा दी थी। कोशिश करती हूँ कि सबसे पहले कंजके मैं ही जिमाऊँ, पहला भोग हमारे घर से ही लगे। और माता रानी ये मेरा पूरा करती हैं। फिर मैंने कन्याओं को गिफ्ट दिए, जिसमें कन्याएँ कह रही हैं, मुझे ये कलर चाहिए, मुझे ये कलर चाहिए। कि छोटी बच्चियाँ हैं। आगे से मैं एक ही कलर के लेके आऊँगी। ये हमारी सबसे छोटी कन्या हैं। फिर जाते जाते सब कन्याओं ने हमारे घर में खुशी बिखेर कर गई। फिर मैंने अपना व्रत खोला। अगले दिन दशहरे को हमारे यहाँ दशहरा बनाया जाता है, जो कि गाय के गोबर से बनाया जाता है। मैं सुबह ही उठकर सबसे पहले दशहरा बनाया।
ऐसे बनाया जाता है हमारे यहाँ दशहरा। फिर इसमें नौरते लगाए जाते हैं, पंडित जी आकर पूजन करते हैं। मेरे बेटे ने ये पूजन किया था, जो पंडित जी ने करवाया था। ये रात को बनाया था मैंने लंच डिनर। ये है हमारी राधा रानी। अगले दिन चौदस को हमने मतलब फिर हमारे यहाँ चौदस को हलवा पूरी का भोग लगाया जाता है, पूजा की जाती है, जो ही मैंने सुबह उठकर ब्रह्म मुहूर्त में ये सब काम किया। फिर हम गए माता रानी के दरबार, जहाँ पर माता रानी को प्रसाद चढ़ाया जाता है चौदस के दिन और मेला, बहुत बड़ा मेला लगता है। ये बहुत ही प्रसिद्ध मेला है। यहाँ पर दूर दूर से लोग आकर माता रानी के दर्शन करते हैं। इतनी ज़्यादा भीड़ थी कि घंटों लाइन में खड़ा रहना पड़ा, लेकिन माता रानी का आशीर्वाद था कि मुझे जल्दी ही माता रानी के दर्शन हुए। इतनी भीड़ में मेरे पे जितनी भी ज़्यादा वीडियो बन सकी मैंने बनाई और आप सबको उनकी झलकियाँ दिखा रही हूँ। ये देखिए किस कदर भीड़ है, बहुत सी मतलब लाइन में घंटों हो गए खड़े खड़े। ये भैरव बाबा का मंदिर है। प्रसाद चढ़ाने के बाद भैरव बाबा पर प्रसाद चढ़ाया जाता है। फिर यहाँ पर मतलब मेले में जो जो चीज़ें बिक रही थी वो सबसे आप सबसे शेयर कर रही हूँ। दिवाली आने वाली है तो दिए, करवे, ये देखिए दुकान, बहुत चीज़ों की दुकानें लगी हुई थी। आप देख सकते हैं किस तरह भीड़ है, झूले लगे हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा रौनक थी। फिर हमने खाई टिक्की।